हाई गाई सोगत आपका मेरे चैनल में तो हैपी दिवाली टू अल अफ यू और आज के जो ब्लोग है मैं स्टार्ट करही हूँ बड़ी दिवाली से तो यहां पर मैं तेयार हो रही थी और यह जो भी आप देख रहे थे वह थोड़ी दिर पहले वह क्या था हमारे अंसती की खोक लगती हैं तो वह की जारती बाकी यह जो मैं तैयार हो रही हूं इसकी बाद हम यहां पर पूजन करेंगे तो आप देख तो यहां पर मैं तयार हो चुकी हूं थोड़ा सा रहा थोड़ी पहनने के लिए यहां पर मैंने एरिंग, बैंगल और अपनी पाचे पहन ली है तो अब यह है मेरा फाइनल लुक आपको कैसा लगा कमेंड में जरू बताना अब मैं जा रही हूं पूजन करने के लिए तो यहां पूजन करने के लिए तयारी कर रहे हैं पहले दिये जलाएंगे तो यहां पर दिये जला रही हूं है इतने आपको वीडियो को इसे दोस्ति करवाता ही रहे हैं बंसında क्यों से वडिए दोस्ति कर रहे हैं झाल झाल तो फाइनली जो भी प्रॉसेस होता है दिवाली का सब कुछ हमने कर लिया है दिए भी जला लिये हैं भगवान को माला भी चड़ा दी है परशाद भी लगाया है और अब मैं रेडी कर रही हूँ यहां थोड़ा सा केंडल्स वगरा जला रही हूँ यहां मी्लाँ है यहां रही हूँ सेमय और इसके बाद मैं जा रही हूँ और हेल्थ और वेल्थ दोनों सही रहे, मैं आप यही प्रेयर करती हूँ, आप भी प्लीज मेरे लिए प्रेयर करना और मैं भी आपके लिए प्रेयर करती हूँ, तो इस जिवाली मिलके सेलिबरेट करते हैं, तो यहां पर मैं पूजन करने की तैयारी कर रही हूँ, अब मैं कर र पिता जाकी पारवती पिता माखा देवा एक दंत दयावंत चार बुजाधारी माथे तिलक सोहे मुसे की सवारी पान चड़े फूल चड़े और चड़े मेवा लड़ुवन का भोग लगे संत करे सेवा जै गनेश जै गने नुदाता उम जै लक्षमी माता सूमारमाम रामनी तुम ही जग माता मया तुम ही जग माता सूर चंद्र माधावत तो गैज फाइनली पूजा कंप्लीट हो गही है हर जगा दिये जला दिये हैं सब कुछ करती है और यह है मंदिर का लुक आफटर पूजन तो यहां पर आप देख सकते हो किसला सुन्दर लग रहा है मिरा मंदिर और अखंड जोत जो है वो जलती रही कि पूरा दिन के दे मुझे जाना है इनलोज के घर तो मैं मिलूंगी आपसे वहां से आने के बात बाद बाइबाई